तो सियासत भी इस समय के पहिए की तरह है, कब बदल जाए। अगर सियासत का समय से कोई तालमेल नहीं होगा तो जाहिरा तौर पर यकीन जानिए बदलते देर नहीं लगेगी। इस देश ने 70 साल के अहंकार को डुबाया, इस देश ने 5 साल के अहंकार को भी अपने तरीके से भरमाने से रोका है। अब आज kahta he voter की शुरुआत इस छत्तीसगढ़ से। वीसी शुक्ल की प्रतिमा भी यहां पर लगी हुई है, जिन्होंने सबसे ज्यादा मौत की गर्दन को दाबे रखा और जिंदगी के लिए मुकाबला किया। ऐसी धरती से हम यहां पर आज शुरुआत कर रहे हैं kahta he voter की। bjp congress के साथी भी हमारे साथ हैं, सवाल जवाब के सिलसिले भी करेंगे। kahta he voter में अगर वोटर शामिल होना चाहता है तो वो आए, अपनी आवाज उठाना चाहता हो तो वो आए, वरना उसे कहीं कोई हक नहीं फिर किसी सुविधा की मांग करने की, फिर किसी डिमांड्स की, फिर किसी सुरक्षा की। चलिए सिलसिले को शुरू करेंगे। सबसे पहले चुनाव में आप जा रहे हैं और जाहिरा तौर पर चक्रवर्ती साहब हैं, नाम में चक्रवर्ती लगा हुआ है और कार्यकर्ताओं का बढ़ा हुआ मनोबल, इन सब के बीच क्या देख रहे हैं 2024 के आम चुनाव को लेकर?
देखिए, 2014 में एक बहुत बड़ी चुनौती थी। हमने यूपीए वन और यूपीए टू के घमंड और गुरूर को तोड़ा, या जो भी सत्ता में थे। उसके बाद congress पार्टी कहती थी कि आपने नोटबंदी की, तमाम चीजें की और आपको नहीं मिलने वाला, लेकिन 2018-19 में भी फिर जनादेश मिला। यह हैट्रिक का जनादेश है जिसमें भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता और जनता जनार्दन के साथ कनेक्टिंग है, मोदी जी की गारंटी है। और देश कोरोना काल के बावजूद भी जिस तरीके से प्रगति कर रहा है, जिस प्रकार से देश और दुनिया की जो आर्थिक व्यवस्था है तबाही की ओर है, लेकिन उसके बावजूद भी भारत जिस प्रकार से आगे बढ़ रहा है ललित जी, निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी दोबारा तीसरी बार ये लोकसभा का चुनाव फतह करेगी।
तीसरी बार लोकसभा का चुनाव फतह करेगी। कोई भी अपना सवाल लेकर आ सकता है। मंसाली साहब तीसरी बार कॉन्फिडेंट है।
देखिए, दूर के ढोल सुहावने हैं, वादे खोखले हैं, थोथा चना बाजे घड़ा और भ्रष्ट आदमी बोले घड़ा। ये जो है, ये इन्होंने किया क्या, मुझे ये बता दीजिए। ललित जी आप ही शुरू कर रहे हैं, आप ही बताइए, आपके अच्छे दिन आए क्या? वो राजीव चक्रवर्ती जी के अच्छे दिन आए क्या? क्या वादे थे, क्या हुआ? तेरा वादा वो कसम वो इरादा, बड़े बड़े वादे किए थे। काला धन लाएंगे बोला था, एक रुपए का काला धन वापस नहीं आया। अच्छे दिन आएंगे, सौ दिन में महंगाई कम करेंगे, बड़े बड़े वादे थे, एक भी वादा इन्होंने पूरा नहीं किया।
ठीक ठीक।
और मुझे लगता है चला चली की बेला है ये जुमलेबाजों की।
हमको किसके गम ने मारा ये कहानी फिर सही, नाम आएगा तुम्हारा ये कहानी फिर सही। आपके हिसाब से मुद्दा क्या, क्या प्रोजेक्शन और क्या नजर आता है 2024?
जी देखिए, बढ़ती असमानता जो मोदी सरकार में पिछले दस सालों में हुई है, गरीब और अमीरों के बीच में जो गहराई बढ़ी है और पूरे देश की प्रॉपर्टी को, चाहे एयर हो चाहे रेलवे हो, सरकारी संपत्ति को बेचा जा रहा है। आप देख रहे होंगे बेसिक नीड, दूध, दही, जूते चप्पल, इवन पढ़ाई पुस्तक के चीज में भी, मेडिकल में भी इन्होंने टैक्स लगाने का काम किया है। महंगाई को उनके चरम स्तर तक लेके जाने का काम किया। छत्तीस देश की।
महंगाई का मुद्दा अगर इतना बड़ा है, स्पार्क क्यों नहीं ले पा रहा पब्लिक के बीच?
ठीक है, पब्लिक समझ रही है। अब, अब महंगाई के साथ साथ आप युवाओं को देख लीजिए, देश में मोदी जी ने कहा था हर साल दो करोड़ लोगों को, युवाओं को रोजगार देने की बात, यहाँ एक लाख भी युवाओं को रोजगार नहीं मिला।
एक और बड़ी महत्वपूर्ण बात जो नजर आती है, आपने कहा गरीबी से मुकाबला करना है, 80 करोड़ लोगों को खाद्यान्न दे रहे हैं आप गरीबी के नाम पर।
देखिए, मोदी जी की जो योजना है विकसित भारत की जो दो तक का बात किए हैं वो बहुत बड़ी बात है। अभी हमारे भाई भंसाली जी बोल रहे थे कि इन्होंने अपने कोई वादे पूरे नहीं किया। अरे भाई साहब, धारा तीन सौ सत्तर का जो वादा हमने किया हमेशा का, जिसके कारण हमारी पार्टी बनी, हमने धारा तीन सौ सत्तर हटा के दिखाए, ट्रिपल तलाक हटाने का वादा किया, हम ट्रिपल तलाक हटा के दिखाए। और बोलते थे कि ये मंदिर वहीं बनाएंगे और तारीख नहीं बताएंगे, लेकिन मंदिर भी वहीं बना के दिखाए। और मंदिर बनाने के बाद रही बात भ्रष्टाचार को, भ्रष्टाचार मुक्त भारत करने की ओर अग्रसर है। आपने सत्तर साल सिर्फ भ्रष्टाचार किया, उसके अलावा क्या किया जरा बता दीजिए। मैं ये पूछना चाहूंगा congress भाइयों से। और उसके अलावा आप हमने जो जो वादे किए हैं उसको अक्षरशः पूरा किया, चाहे वो गरीबी की बात करें, आपने गरीबी का भोजन खा लिया, लेकिन ये मोदी जी ने हर हर जगह डायरेक्ट ऑनलाइन पैसा देने की बात करके उनके खाते में बहुत सारा पैसा पहुंचाए, किसान के खाते में पैसा पहुंचाए।
ए, एक और
विकसित भारत की ओर ये सबसे बड़ा अग्रसर कदम है।
भंसाली साहब मुस्कुरा रहे हैं, उनकी मुस्कुराहट का राज जानेंगे, पहले आप प्लीज।
देखिए, कोई भी सरकार जब सत्ता में आती है सर्वांगीण विकास का संकल्प लेके आती है। जैसे भाजपा वालों ने अभी गिनाया कि ये ये काम किए हैं, तो भाई बाकी जो पक्ष है जो नहीं किए हैं उसकी भी तो बात करेंगे। जैसे छह लाख कर्मचारियों को पंद्रह साल के भाजपा शासन में छत्तीसगढ़ में रोजगार मिला। कैसा रोजगार? संविदा, दैनिक वेतन भोगी, दैनिक श्रमिक, अंशकालीन जॉबदार, मानदेय, आउटसोर्सिंग प्लेसमेंट, ठेका। आपने रोजगार दिया बहुत अच्छा, पर रोजगार वही जो पेट भर खाना दे, एक सम्मानपूर्वक जीवन दे। आज वही जो छह लाख कर्मचारी हैं उनसे वर्तमान भाजपा की सरकार ने सौ दिन के अंदर एक कमेटी की घोषणा की बात की, मोदी साहब की गारंटी के नाम से। मोदी जी की जो राष्ट्रीय स्तर की छवि है उसको आज चुनौती दे दिया भारतीय जनता पार्टी की छत्तीसगढ़ सरकार ने। सौ दिन में कमेटी बनाने की बात हुई, आज सौ दिन में से अस्सी या पचासी दिन निकल गए हैं, कमेटी तक नहीं बना है।
आपकी सरकार में कर्मचारियों की नाराजगी भारी पड़ी, आपका जो परिणाम आया उसमें कर्मचारियों की नाराजगी भारी पड़ी।
जिस दल की सरकार होती है उसके कर्मचारी होते हैं, किसी की सरकार में नहीं। जैसे भूपेश बघेल की सरकार ने चार हजार सम सम्मान दिया, उनको बहुत बहुत साधुवाद है। वर्तमान विष्णुदेव साय मुख्यमंत्री जी को साधुवाद है कि उसको उन्होंने राजनीति के चलते उस व्यवस्था को बंद नहीं की, उस योजना को कंटिन्यू रखा। पर बात यह है नियमितीकरण का, वेतन वृद्धि का, मतलब जिनका जो संभव है, छह लाख लोगों का एक प्रकार का नहीं हो सकता व्यवस्था, अलग अलग व्यवस्था होगी, पर गारंटी क्यों नहीं? मुझे bjp प्रवक्ता बताएं कि हमारी कमेटी का गठन कब होगा। सौ दिन आपने कहा था, लिख के दिया। मोदी जी की इज्जत का सवाल है ये, मोदी जी की छवि का सवाल है।
मोदी जी की छवि का सवाल है, प्लीज आप भी कुछ बोल रहे थे।
भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता ये कह रहे थे कि 370 लागू किया, तीन तलाक का कानून बनाया, राम मंदिर बनाया। मुझे बताइए, आप सर्वे कर लीजिए, पचास हजार लोग यहाँ इकट्ठे कीजिए कि 370, तीन तलाक और राम मंदिर से किसको लाभ हुआ, किसके घर की गरीबी दूर हुई, किसकी घर की गरीबी दूर हुई? भाई ये कश्मीर की बात है, आप पूरे देश में झंडा लेके जो घूम रहे हैं, ये बात मत करो। इनके ऊपर एक लाइन ललित जी सूट होती है कि एक ही नारा, एक ही नारा, एक ही नाम, झूठ बोलो सुबह शाम और पकड़े जाओ तो जय श्री राम।
ये कह रहे हैं कि क्या होता है 370 से, तो क्या होता है? इन्होंने congress पार्टी मुस्लिम लीग के साथ मिलकर पाकिस्तान को भारत से अलग बना लिया। आप कहते हैं क्या होता है, ये क्या होता है? बहुत बड़ी बात है। राष्ट्र की अस्मिता, धारा 370 कश्मीर जिसके लिए परमिट लेना पड़ता था, बम धमाके होते थे रोज, आज वो भारत का अंग बन गया, कोई भी आदमी जा सकता है। सीमा पार आतंकवाद और जो ये जो लाल आतंकवाद है उसे भारतीय जनता पार्टी पूरा करेगी। और राष्ट्रीय मुद्दे को लेकर ये भोजन की बात करते हैं, ये अभी आर्थिक रिफॉर्म्स की बात कर रहे थे, क्या क्या बेच डाला। अरे भैया, ये मनमोहन सिंह जी ने पढ़ लो थोड़ा, मनमोहन सिंह जी ने नियम बनाया था कि आर्थिक नई नीति से नहीं, जो भी,
जिस नरसिम्हा राव ने उनको जिम्मेदारी दी थी, आपने उन्हें भारत रत्न दिया है।
हाँ इसीलिए दिया, वो सही था। जो इकोनॉमिक रिफॉर्म्स है कि हम पब्लिक सेक्टर के सफेद हाथी को पाल नहीं सकते। अब ये जनता को झूठ बोलते हैं ये बेच दिए वो बेच दिए। अरे हम आर्थिक रूप से हर कंपनी को मजबूत बना रहे हैं। और rahul gandhi जी कहते हैं कि भारत के भारतीय अर्थव्यवस्था को तोड़ दो।
मोदी जी कह रहे हैं हम ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं, तो आज दिल्ली के अंदर किसान वापस क्यों आए? मुझे इस चीज का चैलेंज, मैं, मैं इस चीज का जवाब,
ठीक, और, और कोई सवाल, और कोई सवाल?
आप कह रहे हैं ना कि पांच साल में हमने ये करा है, सिंघू बॉर्डर पे, सिंघू बॉर्डर पे किसान क्यों वापस आए? गाजीपुर बॉर्डर पे किसान क्यों वापस आए?
किसान का मुद्दा हो गया, हो गया।
क्यों आए?
आपके, आपके पास कोई मुद्दा,
हम्म, दो,
ये नगर
कोई सवाल?
दोनों ही से परेशान है जी।
निगम का एक सेकंड और
ये bjp congress जो गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड है ना, इन दोनों से परेशान है हम लोग। इन दोनों, दोनों, दोनों से परेशान है हम लोग।
कभी कभी वोटर की तरफ से इस तरह की राय आ जाती है कि बहुत शॉर्ट में प्लीज।
मेरे को मेरे के सवाल का जवाब नहीं मिला मुझे।
अभी लोकसभा का चुनाव आ रहा है पास में, तो ये गली मोहल्ले घूमते हुए दिखाई देंगे, लोगों के सामने हाथ जोड़ते हुए दिखाई देंगे, और जैसे लोकसभा चुनाव हो जाए तो पब्लिक इनके पीछे दौड़ती नजर आएगी, भैया हमारे काम करा दो, तब ये लोग नहीं दिखाई देंगे।
और दूसरी बात, दूसरी बात, दूसरी बात, ये आपका नगर निगम का है ना, ठीक है, तो वो सामने कोने में क्या है आप देखिए जाके। अगर ये नगर निगम का पार्क है तो वो गंदगी कहाँ से इतनी?
सरकार इनकी है, गंदगी भी इन्हीं की मचाई हुई है।
नरेंद्र मोदी जी ने प्रत्येक युवा से ये वादा किया था कि हम दो करोड़ रोजगार हर साल देंगे। आज दस साल के हिसाब से बीस करोड़ रोजगार होते हैं। उसके अलावा हर छह महीने में आते हैं, हमें बस सौ दिन दे दीजिए, हमें बस पचास दिन दे दीजिए। ना ये भ्रष्टाचार पे बात करेंगे, ना ये रोजगार पे बात करते, ना ये देश की अर्थव्यवस्था पे बात करेंगे।
सत्तर साल भ्रष्टाचार
जिस अरे आप लोग
जवाब
रोजगार की अगर बात करें, देखिए मैं बताना चाहूंगा रोजगार के मामले में, देखिए प्रधानमंत्री आवास योजना की अगर बात करें तो एक मकान में सात सात लोगों को रोजगार मिलता है और तीन करोड़ मकान बनाने की हमने जब बात कर डाली, सात इक्कीस करोड़ हमने बना दिया, रोजगार दे दिया।
देखिए भ्रष्टाचार,
किस मुंह से बात करते हैं और इस मुंह से बात करते हैं, भ्रष्टाचार की बात करते हैं।
और इन्होंने रोका, आवाज को रोका इन्होंने पांच साल इनकी सरकार ने।
सत्तर साल सिर्फ भ्रष्टाचार से अपनी जेबें भरती थे और जब भ्रष्टाचार की बारी आती थी, इल्जाम लगाया जाता था तो बम ब्लास्ट हो जाते थे और क्या होता था ये आप समझ सकते हैं। अरे धारा तीन सौ सत्तर जब हटाई नहीं गई थी और कश्मीर में पंडितों को भगाया जा रहा था तो कश्मीर में क्या हो रहा था माता बहनों के साथ? क्यों चूड़ी पहन लिए थे? बोला जाता नहीं यहाँ छोड़ दो, आपकी सरकार थी, क्यों क्यों चूड़ी पहन के बैठे थे आपके लोग?
चलिए चलिए चलिए, सिलेंडर से दूर, सिलेंडर से दूर ब्लास्ट हो जाएगा, सिलेंडर से दूर ब्लास्ट हो जाएगा। जी प्लीज।
ये अभी प्रधानमंत्री आवास योजना की बात कर रहे थे, काफी करते हैं तो इनके एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड भाई, ये योजना कोई नई नहीं है, मोदी जी ने नहीं लाई है ये योजना, तो इंदिरा का इंदिरा आवास योजना के नाम थी। तो कुछ लोग इतने बेईमान होते हैं जो दूसरों के मकान पे अपना नाम लिखते हैं। योजनाएं हमारी लागू हमने की, इन्होंने सिर्फ
एक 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 सवाल मेरा, एक सवाल मेरा, एक सवाल मेरा congress से, मनोबल कार्यकर्ताओं कार्यकर्ताओं का मनोबल बढ़ेगा कैसे? भारत जोड़ो यात्रा का सक्सेस रेट न्याय जोड़ो यात्रा के सक्सेस रेट से काफी ज्यादा था, उसका भी फायदा नहीं मिला। मनोबल कैसे बढ़ेगा? हर कोई भंसाली नहीं है।
इतिहास बदलेगा, देखिएगा। जो लोगों के मन में जो भ्रम है कि कार्यकर्ता जो है अभी यहाँ पर रिचार्ज नहीं है, हम कार्यकर्ताओं को रिचार्ज कैसे करें? अरे भाई वेट कर, ये अभी साधुओं पे और राम भगवान पे जाएंगे। मेरे पास तो आप एक काम करो, मैं एक घंटा खड़े होकर बोलने के लिए तैयार हूँ इनके सवालों का जवाब देने के लिए, ठीक है?
अरे भाई साहब,
अभी जो दिल्ली की सीमाओं पे जो अत्याचार हो रहा है वो सबको दिख। आपने जो प्रश्न किया भाई, जो प्रश्न ये देखिए, ये क्या करते हैं, जब बात मुद्दों पे आती है तो इसी प्रकार चिल्लाते हैं, ध्यान भटकाने की कोशिश कर रहे हैं।
मुख्यमंत्री भगाए थे और आपका प्रधानमंत्री उसको देश से बाहर कर दिया था। वो कहाँ थे भाई, वो कहाँ थे?
मैं मेरी पार्टी के कार्यकर्ताओं के चार्ज और रिचार्ज की बात कर रहा हूं और ये उस पर डिस्टर्ब कर रहे हैं।
एंडरसन को भगाने वाले आप, भगवान घोषित करने वाले आप, ये कैसा दोगलापन, ये कैसा दोगलापन, जरा ये भी बता दीजिए, एंडरसन को भगाने वाले आप।
पॉजिटिव बात, नहीं नहीं, एक
पॉजिटिव है भाई। हाँ।
एक पॉजिटिव बात मैं ये कहना चाहता हूं। अभी congress के मित्रों ने कहा कि रोजगार की बात, जो अगर स्वरोजगार दिया जा रहा है स्किल इंडिया के माध्यम से या दूसरे अन्य माध्यमों से, तो congress के लोगों को बड़ा पेट में दर्द होता है। आप देखिएगा लघु उद्योग, मध्यम लघु उद्योग, वृहद उद्योग,
नहीं चक्रवर्ती साहब, रोजगार एक बड़ी समस्या अभी भी बना हुआ है। एक व्यक्ति जो यहां पर बाइक चलाता है या जिस तरह की मोटर बाइक आजकल चल रही है, अगर वो दो सौ रुपए प्रतिदिन भी कमा रहा है, क्या उससे घर चलेगा?
नहीं काम तो किया जा रहा है।
रोजगार की श्रेणी में वो भी है।
नहीं देखिए, एक रहता काम कर, there is will there is way, काम करने की कोशिश
आप दर्शन शास्त्र पे आ गए, राजनीति ये दर्शन शास्त्र है।
काम करने काम करने की कोशिश की जा रही है। तरुण कौशल योजना, तरुण युगल योजना, युवा तरुण कौशल योजना, देखिए जो स्किल्ड का काम चल रहा है, स्किल्ड, हाँ बिल्कुल रोजगार है।
भाजपा का योजनाओं का एक्सपर्टाइज इसी से समझ लीजिए कि जैसे ही तीन राज्यों के विधानसभा चुनाव आए, परिणाम आए, एक और योजना शुरू हो गई congress में, जो bjp में शामिल होने वाली योजना। बाकायदा Madhya Pradesh में तो नरोत्तम मिश्रा को प्रभारी बना दिया गया। प्लीज कोई रिएक्शन?
अब इनके पास खुद के लोग तो बचे नहीं है, तो लोगों को खरीदने का काम किया है, लीडर नहीं है। अरे ले लो, ए भाई ले लो, ले लो, ए भाई एक
ए, ए, एक बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल, ठीक भंसाली साहब प्लीज प्लीज एक मिनट।
शांति शांति शांति।
वॉशिंग मशीन में डाल लो।
बहुत अच्छे अच्छे लोगों को ले रहे हैं ये, छगन भुजबल, अजीत पवार, एकनाथ शिंदे।
एक बात और आती है, आप करप्शन मुक्त बनाना चाहते हैं, congress मुक्त बनाना चाहते हैं और bjp को आप congress युक्त कर रहे हैं।
नहीं देखिए, congress युक्त नहीं है ललित जी, ये है कि जो
सारे बड़े लीडर सीएम तक बने हुए हैं।
चाहते हैं, जो आना चाहते हैं, ये भाई साहब आ जाए, ये भाई साहब आ जाए, आप आ जाए, कोई आ जाए, सबका स्वागत है, सबका स्वागत है भाई। हम कोई बैरियर लेके नहीं बैठे, बिल्कुल कोई भी आ जाए।
राहुल जी का स्वागत कब?
राहुल जी तो भारत को भारत देश ही नहीं मानते, वो तो कहते हैं राज्यों का समूह है। जिस दिन राहुल जी कहेंगे कि नहीं मैं भारत मेरी माता है, मैं भारत को मानता हूँ, अगर वो आने को चाहे तो हम उनका स्वागत करेंगे।
बहुत देर से खामोश खड़े थे, अब आवाज आई है, बताइए।
देखिए, एक सीधा सा प्रश्न, एक एकदम सीधा प्रश्न और सटीक। पहले एक उनका सवाल का जवाब दूंगा। उन्होंने कहा दिल्ली में किसान वापस क्यों आए, तो मैं एक सीधा सा जवाब देता हूं, दिल्ली में किसान जो आए सिर्फ खाली स्थानीयों की प्लान्ड आंदोलन चल रहा है। दूसरा विषय, दूसरा विषय उनका सवाल था, बाजू में खड़े भैया का सवाल था कि वहां पे गंदगी क्यों है। उस इस एक मिनट भैया आप लोग सुन लो, मेरे मैं मैं आपसे भी सवाल पूछूंगा, मैं आपसे भी सवाल पूछूंगा। देखिए, ये नगर निगम में आज इनके महापौर बैठे हुए, इसलिए उस कोने में गंदगी हो रही है। जिस दिन नगर निगम में हमारा भाजपा का महापौर आएगा, पूरे निगम में सफाई जोर शोरों से होगी। तीसरा चीज, एक छोटा सा सवाल, सभी congress के आदरणीय लोग खड़े हैं, इनसे एक सवाल है मेरा कि अगर आपने इतना अच्छा काम किया तो छत्तीसगढ़ की जनता ने पांच साल के कामों को देख के आपको नकारा क्यों?
छत्तीसगढ़ की जनता ने नकारा क्यों? बहुत शॉर्ट में प्लीज।
देखिए देखिए सबको पता है कि भारतीय जनता पार्टी झूठ बोल के सरकार में आई है।
देखिए, जनता ने जवाब दे दिया आपको, जनता ने जवाब दे दिया है।
महतारी वंदना योजना इन्होंने घर घर जाके फॉर्म भरवाया, लेकिन आप देखिएगा महतारी वंदना योजना में कितनी महिलाओं को लाभ मिलता है।
महतारी वंदन योजना, बहुत अच्छा, बहुत अच्छी बात इन्होंने याद दिलाई। महतारी वंदन योजना आप लेकर आए, गारंटी में शामिल है, बजट में प्रावधान और महिलाओं की संख्या, कहीं ऐसा तो नहीं कि धीरे से नीचे स्टार बना के लिख दिया जाएगा टर्म्स एंड कंडीशन।
बिल्कुल हम प्रतिबद्ध है, जितनी चुनावी घोषणाएं थी मोदी जी की गारंटी उसके प्रति प्रतिबद्ध है। देर हो सकती है, अंधेर नहीं, देर हो सकती है उसके रिफॉर्म पूरे कम, सारी कमेटियां बनाई जा रही।
इतनी देरी क्यों? आप तो फास्टेस्ट है, मैंने आप तो फास्टेस्ट माने जाते हैं राजनीतिक दलों में।
नहीं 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 नहीं, सब बिल्कुल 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 सब तैयारियां हो चुकी है, फॉर्म लिए जा रहे हैं, महतारी वंदन भी होगा, आवास आवास का बात भी पूरा होगा, शिक्षा की बात भी पूरी होगी, भ्रष्टाचार मुक्त प्रदेश का हो चुका है, तो इसीलिए मतदाताओं को घबराने की आवश्यकता नहीं है। मोदी जी की गारंटी है, भारतीय जनता पार्टी की गारंटी है, बिल्कुल हो के रहेगा।
अरे आप लोग क्या बात करोगे जब आपको।
चलिए चलिए चलिए, एक कमेंट, एक कमेंट मैं लूंगा आपके पास, प्लीज। आप कोई कमेंट बोल रहे थे?
कमेंट तो मैं ये बोल रहा था भाई, मैंने इनसे सवाल का जवाब पूछा था तो इनका जवाब नहीं मिला मुझे। पांच सालों में इन्होंने क्या करा? कुछ नहीं। ये कहते हैं हम रोजगार देंगे, ये रोजगार नहीं दे रहे, ये कटोरा दे रहे हैं।
ठीक, आप कुछ बोलेंगे?
मोदी जी ने।
तो एक बार फिर जहां से इस चर्चा की शुरुआत हुई वहीं इस चर्चा को मैं लेकर जाता हूं। मैंने समय के पहिए का जिक्र किया था, पीछे उस समय के पहिए के पीछे एक जेट भी दिखाई देता है। वैसे वो भारतीय सेना के, भारतीय वायुसेना के अदम्य साहस, साहस और शौर्य का प्रतीक है, पर वो एक चीज का और भी प्रतीक है कि जब भी नेताओं के पैर जमीन से हटकर आसमान पर जाते हैं, जनता उन्हें धड़ाम कर देती है। kahta he voter में इतना ही। दर्शकों का भी धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया।